जहां एक तरफ कोरोना की महामारी, वहीं दूसरी तरफ देखी जा रही है Immigration की ठगी भी जारी। जी हां, मैं शशि चौरसिया Arth Parkash TV पर आज लेकर आई हूं एक ऐसी खबर जिसको जानकर आप दंग रह जाएंगे। वर्तमान समय में Immigration ठगी का अड्डा बन चुके मोहाली में नहीं रुक रहे ठगी के मामले। कोरोना काल में भी Immigration ठगी करने वाली ये कम्पनीयां लोगों को ठगने से बाज नहीं आ रही है। एक माँ बाप का सपना होता है अपने बच्चों को विदेश भेजकर उन्हें कामयाब बनाने का। इन्हीं सपनों को उड़ान देने की बजाय जगह जगह खुले फर्जी Immigration बच्चों के माता पिता के सपनों को जीते जी मार देते हैं। इसी कारण कुछ बच्चे तो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं तो कुछ कर लेते हैं आत्महत्या। अगर बात की जाए विदेश भेजने के नाम पर ठगी से जुड़ी तमाम घटनाओं की, तो पंजाब के अधिकतर थाने चौकियों में ऐसे मामलों की फाइलें भरी पड़ी हैं। चंडीगढ़ से सटे जिला मोहाली में विदेश भेजे जाने के नाम पर ठगी के कई मामले सामने आए, जहां दूर दराज से लोग आते हैं जिन्हें विदेशी जमीन पर कुछ करने का जुनून होता है, किंतु उन्हें नहीं पता होता कि उनकी मेहनत की कमाई अब Immigration के दफ्तर में सफा होने वाली है। हिमाचल, हरियाणा, पंजाब और दूर दराज क्षेत्रों से किसी को स्टडी वीज़ा तो कोई वर्क परमिट पर विदेश जाना चाहता है, लेकिन जगह-जगह फैले इन फर्जी Immigration के चुंगल में फंसकर रह जाते हैं ये लोग। इस तरह के मामले को उजागर कर रही है कंज्यूमर कंप्लेंट नाम की एक वेबसाइट, जिस पर विदेश भेजे जाने के नाम पर धोखा खाए हुए कई लोगों ने उन फ्रॉड लोगों का भंडाफोड़ कर दिया है, जो उन्हें विदेश यात्रा के नाम पर ठगी कर चुके हैं। शिकायतकर्ता ने साफ-साफ अमन और गौरव तलवार का नाम लिखकर कहा है, यह दोनों बाहर भेजने के नाम पर ठगी करते हैं। इसके अलावा वेबसाइट पर शिकायतकर्ता द्वारा मोहाली पुलिस को भी कटघरे में खड़ा करते हुए कहा है कि पुलिस ने भी मदद स्वरूप मुझे नामात्र के पैसे ही दिलवाए। स्क्रीनशॉट में आप खुद पढ़े और देखें इन फ्रॉड लोगों का काला कारनामा। आज के लिए बस इतना ही। मैं लेती हूँ आपसे इजाज़त। आप जुड़े रहिए Arth Parkash TV पर शशि चौरसिया के साथ।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।